नमस्कार ब्यस्सी प्रिथंबर्स पहतकी के दुत्तिय प्रशनपत्र दोला निर्वम तरंगों में इछले दो दिन में हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल से संबंदित अध्यन किया है इलेक्ट्रिक डाइपोल पोलर मॉलिकुल्स में किस प्रकार से बनेंगे और किसी बिन्दू आर्थीटा पर बिद्दुत दिधुर्व की उपस्तिती के कारण बिद्दुत बिभव का मान क्या होगा बिद्दुत बिभव के मान को ग्रेडियन्ट बन अपोन आर में लिखना और फिर हमने निरक्ष और अक्ष का भी बिचार किया तदु प्रांत हमने उसी बिन्दू पर बिद्दुत छेत्र की तीब्रता भी ग्याद की थी और यदि बिद्दुत छेत्र समरूपी है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तब इलेक्ट्रिक डाइपोल पर नेट फोर्स टॉर्क और यदि हम उसको कुछ रोटेट करना चाहें तो कितना बर्टन होगा और उसकी पोटेंशल एनर्जी क्या होगी ऐसे कई बिसे हमने छोटे-छोटे डिसकस किये थे मैंने आपको बताया था कि लेक्ट्रिक डाइपोल पर पार्ट ए में कंसेप्चुल प्रोलम आती है इसके साथ ये एक ऐसा बिसे है जिस पर हमेशा कोई ना कोई निमेरिकल प्रोलम रहती है पिछले 7-8 बरसों के जो प्रसन पत्र हैं और उन प्रसन पत्रों में इस बिसहपर जो टॉपिक पूछे गए हैं इस बिसहपर जो numerical परिक्षा में आये है उनको मैं आज solve कर रहा हूँ अगर आप प्रसन पत्रों को देखें गे तो आपको ये जानकारी में आएगा कि numerical as it is repeat हो रहे हैं उनके numerical value में भी कोई परिवतन नहीं हो रहा है पहला numerical है माल लीजिएगा NaCl-Ano के Na+, पे CL-Ano के मद की दूरी बन अंगस्ट्राम है इसके केंद्र से दस अंगस्ट्राम दूरी पर अधिक्तम और निम्तम विभव की गड़ना करनी है हम विभव का सूत्र जानते है वह विभव का सूत्र है Phi is equals to Kp cos theta by R square P2 की डाइपोल मुमेंट है इसलिए QD की फॉर में लिखा गया है Q का मान हमको मालुम है D का मान हमें मालुम है और K की बैल्यू हम जानते है R जो मान है वह 10 अंगस्टाम दे रखा है मीटर में करनबट कर सकते है हम जानते हैं थियोरी में हमने बताया था कि अधिक्तम विभव के लिए theta 0 degree होगा अक्षपर होगा तो 0 degree रख करके हम अधिक्तम विभव की गढ़ना कर सकते है नियूंतम विभव का मान सून होगा और नियूंतम विभव theta बरावर 90 degree पर होगा यानि निरक्ष पर होगा ये एक आसान सा numerical है लेकिन आपको आश्चर होगा अनीक बार परिक्षा में ये numerical पूछा गया है इसी तरह से एक numerical है यदि HCL अनू का दिधुर्व आगून 3.4 x 10 की पावर माइनस 30 cm है तब दो कारे हम को करने है अनू के आईनों के मद्द की दूरी गयात करें और आईनों को मिलाने बाली रेखा पर दिधुर्व के केंदर से 20 अंगस्टान दूरी पर इस्तित इलेक्ट्रोन की इस्तितिज उर्जा का मान भी पूछा गया है चुकि डाइपोल मुमेंट का मान दे रखा है और डाइपोल मुमेंट का मान 3.4 x 10 की पावर माइनस 30 कूलम मीटर दिया गया है इसलिए हम D यानि आइणों के मद की दूरी निकाल सकते हैं दिधुर्व आगउन कूलम मीटर में है इसलिए आइणों के मद की दूरी हो गई P अपॉन Q और यह मान 0.212 अंगस्टान मिल जाता है आइणों को मिलाने वाली रेखा यानि अक्छ हो गई आइणों को मिलाने वाली रेखा यानि अक्छ हो गई तो 5 is equals to kp cos theta y r square theta बरावर 0 degree है और यह हमें बताया गया है इस प्रॉलम में कि 20 अंगस्टान की दूरी पर हमको यह ग्यात करना है इसका मतलब होगा r is equals to 20 अंगस्टान उसको मीटर में कनबट करेंगे और इस प्रकार से हम अक्छ पर दिदुर्ब के केंदर से 20 अंगस्टान दूरी पर इलेक्ट्रोन की इस्तितिज उर्जा ग्यात कर सकते हैं दिहान रखिएगा इलेक्ट्रोन की जो इस्तितिज उर्जा सूतों से आएगी वो जूल में आएगी और उस एनर्जी को आपको इलेक्ट्रोन बोल्ट में कनबट करने के लिए 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 से डिवाइट करना पड़ेगा जब आप डिवाइट करेंगे तो यह उर्जा हमको इलेक्ट्रोन बोल्ट में मिल जाएगी एक प्रॉलम तीसरे नंबर का जो हम डिसकस कर रहे हैं एक इलेक्ट्रिक डाइपोल में Q is equals to 2 into 10 की पावर माइनस 6 कूलम पर माण के दो बिपरीत आवेश 2 सेंटी मीटर की दूरी पर इस्तित है दूरी बता रखी है चार्ज का मान दे रखा है और इस डाइपोल को 2 into 10 की पावर 5 बोल्ट पर मीटर वाले बिद्दुच छेतर में रखा गया है काम क्या करना है दिधुर पर लगने वाला कारेरत अधिक्तम बलागूंड टॉर का मान गयात करना है दूसरा इसी में प्रस्ण और आगे बढ़ाया गया है कि यदि 0 डिग्री से 180 डिग्री तक हम इलेक्रिक डाइपोल को रोटेट करें यूनिफॉर्म इलेक्रिक फील्ड में तो इस रोटेशन में जो किया गया कार है उसका मान भी बतलाईए तो पहला जो कार्य है वह है अधिक्तम भलागून हमने टॉर्क के लिए मान निकाला था आपको ध्यान होगा वहन भी कैप अन एलेक्रिक डाइपोल इन यूनिफॉर्म एलेक्रिक फील्ड देन एक्सप्रेशन फोर टॉर्क टॉर्क इस उकस्टू बैक्टर पी क्रॉस इ देरफोर इट बिकम पी इ साइन थीटा यहां पर अधिक्तम निकालना है इसका आर्थ हुआ थीटा 90 डिग्री हो गया तो पी यानि क्यू डी ए के गुड़न फल से हमें टॉर्क का मान मिल जाएगा जबकि 0 डिग्री से 180 डिग्री रोटेट करने पर हम जानते हैं एक्सप्रेशन नेट एक्सप्रेशन फॉर्क डिग्रन इन रोटेटिंग इलेक्टिक डाइपोल इन यूनिफॉर्म इलेक्टिक फील इस डबलू इज उकस्टू में कार है वहें देख रहे हैं 2PE आएगा और इस प्रकार से यह हमको ग्यात हो जाएगा एक प्रॉलम इस प्रकार से है कि यदि HCL का एक अनू 10 की पावर 4 बोल पर मीटर बिद्दुछेतर में रखा है तो बिद्दुछेतर से 30 डिगरी कौन बनाता है तब लगने वाला बलागून का मान निकालें और बिद्दुछेतर के लंबत करने में किया गया कार की मान करें बिद्दुछेतर की लंबाई 1.6 अंगस्ट्राम दे रखी है हम जानते हैं जो बलागून है वो प wär बिद्दुछी साइन दीटा है प kा मतलब डाइपोल मॉमेंट QD हो गया तो हमको डी का मान रहा है क्यु का मान रहा है ए का मान रहा है धा तीटा 30 डिगरी दे रहा है जिससे साइन दीटा बन बाई तू हो जाता है और इस प्रकार से हम जो टॉर्क है उसके मान को निकाल सकते हैं और मैंने जो ये हल किया है ये टॉर्क का मान निकल के आता है 1.28 इंटू 10 की पावर माइनस 25 नूटन मीटर दूसरा कार पूछा गया कि इस दुदुर्व को बिद्दु छेतर के लंबत लाने में किया गया कार तो अभी हमको जो अभी पहले निमेरिकल किया था उसमें दोनों कौन्ट बता रखे थे इसमें 30 डिगरी पर इस्तित है और 30 डिगरी से हमें 90 डिगरी करना है इसका अर्थ हुआ थीटा बन 30 डिगरी हो गया थीटा टू 90 डिगरी हो गया और जैसा अभी हमने पूर्व के निमेरिकल में किया था बिल्कुल इसी प्रकार से करते हुए हम डबलू इजिकस्टू पी ई कॉस थीटा वन माइनस कॉस थीटा टू करके किये गए कार के मान निकाल सकते हैं एक यह है निमेरिकल बहुत इंट्रेस्टिंग निमेरिकल मिला है पानी के एक अनू में यदि सभी इलेक्ट्रोन ऑक्सीजन परमाडू के चार और सम्मित रूप से परिसंचरन करते हुए पानी के अनू का दिदुर्व आगून की गणना कीजिए और आपको दिया गया है ओएच बंद की लंबाई 0.96 अंगस्ट्राम है ओएच के मद कौण 104 डिगरी है और इसमें कॉस 52 का मान भी दे रखा है 0.6 बंद 6 हम जानते हैं डाइग्राम को दिखेगा आप दोनों के मद में जो बंद कौण है 104 डिगरी डिफाइन किया हुआ है मैंने जो परणामी दिदुर्व आगून होगा उस डाइग्राम को भी चित्र में दिखाया है तो दिदुर्व आगून का जो मान होगा वो क्यू डी होगा क्यू का मान दे रखा है डी का मान 0.96 अंगस्टान दे रखा है इसलिए दिदुर्व आगून P1 P2 बरावर है उनका मान कैलकूलेट कर लिया गया है 1.536 इंटु 10 की पावर माइनस 29 कूलम मीटर परणामी दिदुर्व आगून को निकाला गया स्क्वार रूट आगून को P2 स्क्वार प्लस 2 P1 P2 कॉस ओफ 104 P1 P2 बरावर है P के तुल है इसलिए यह हो गया P2 स्क्वार रूट आग 2 बन प्लस कॉस एक सो चार डिगरी और कॉस 2 थीटा बरावर 2 कॉस स्क्वार थीटा वाई कॉस 2 थीटा is equal to 2 कॉस स्क्वार थीटा माइनस बन होता है इसलिए यह समीकर्ण हो गई 2 P कॉस 52 इसका हम प्रयोग कर सकते हैं और परणामी जो दिदुर्व आगून है उसके मान की गढ़ना कर ली गई है वह है गढ़ना 1.87 इंटु 10 की पावर माइनस 29 कूलम है एक और यह निमेरिकल परिक्षा में मुझे मिला है HCL अनु पर है कि HIN CL आइनो के मद की दूरी 1.28 अंगस्ट्राम है दिदुर्व के केंदर से 10 अंगस्ट्राम दूरी पर इस्तित्विद्दु छेत्र की तीब बिरता और दिसा की गढ़ना कीजिए जब बिंदु पी अक् तथा दिदुर्व के अक्से कोई साथ डिगरी के कौन पर इस्तित्थ हो इस सॉलिचन को थोड़ा ठंक से समझाएं आप आपको क्या दिया गया है small d is equals to 1.28 अंगस्ट्राम अंगस्ट्राम है तो मीटर में कनबट कर लीजेगा r का मान दे रखा है it is 10 अंगस्ट्राम इसको भी मीटर में लिख लीजिए q is equals to 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कूलम है कि एक constant का मान हमको मालुम है अधिय डाइपोल मुमेंट का जो मान हो जाता है वो है प eq qd और इस प्रकार से हमने डाइपोल मुमेंट के मान को निकाल लिया है अब बात कर रहे हैं अक्ष पर तो हम जानते हैं जो हमारे विद्दुछेत वीती ब्रता है उसके जो दोनों प्रमुग घटक है वह घटक होता है e x is equals to 3 kp sin theta cos theta by rq जबकि e z जो दूसरा घटक है उसका मान होता है kp 3 cos square theta minus 1 upon rq अक्ष पर पूछा गया है इसका मतलब हुआ theta बरावर 0 degree theta बरावर 0 degree होने से e x 0 हो जाता है और e z का मान निकल के आता है 2 kp by rq जिसकी हम गंड़ा कर लिये हैं यदि हम निरक्ष पर इसको देखें तो निरक्ष पर theta बरावर 90 degree होगा पुने जो पहला घटक है उसमें चुकि cos theta sin theta दोनों की टर्म है अते निरक्ष पर भी जो प्रतम घटक e x है उसका मान सूनने होगा e z के मान को निकला जा सकता है और e z का जो मान आएगा minus kp by rq आएगा इसका अर्थ देख रहे हैं आप इसमें जो e z निकल के आया है वो है minus 1.84 into 10 की पावर एस बोल्ट पर मीटर है और इसकी दिसा बिद्दु दिदुर्व की जो अक्ष है उसके बिपरीद है जब बिदु पी का इस्तिती सदिस दिदुर्व के साथ 60 डिगरी का कौन बनाए यानि theta is equal to 60 डिगरी cos 60 sin 60 डिगरी के हमको मान मालूम है अब आप e x और e z दोनों घटकों को गड़ना कर सकते हैं e x is equal to 3 kp sin theta cos theta y r q e z is equal to kp 3 cos square theta minus 1 upon r q और इस प्रकार से जब हम उन दोनों घटकों की गड़ना कर लेते हैं तो परणामी बिद्दु छेतर निकल के आता है e is equal to square root of e x square plus e z square और 10 alpha जो दिशा के लिए निकाली गई है उसका मान होगा e z upon e x और इस प्रकार से हम उसकी दिशा को भी ग्याद कर सकते हैं तो पिछले साल 7-8 बरसों में जो electric dipole पर numerical problem पूछी गई है मैंने वो सभी आपको हल की है और मैं यह आसा करता हूँ कि यह सभी problems जब आप देखेंगे तो आपको बिशेर रोचक लगेगा और आप परिक्षा में बहुत अच्छा कारे कर सकेंगे धन्यवाद क्रचक कारे है को कारे कर देक है कारे है